थोड़ा सा मैं म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में जो लोग काम कर रहे हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा सा मैं कुछ अलग चीज़ जानना चाहता हूँ। देखिए, आज की तारीख में अगर कोई म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर बनना चाहता है तो जब मार्केट में वो आता है तो वो ये देखता है कि मार्केट में कंपटीशन बहुत है, बड़े-बड़े म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर काम कर रहे हैं, बड़े-बड़े एग्रीगेटर्स टेक्नोलॉजी कंपनी काम कर रही है as a mutual fund distributor, तो कंपटीशन बहुत है। At the same time unlike insurance company अगर मैं काम करना शुरू करता हूं तो मेरी इनकम जो है इसमें बहुत कम है, इमीडिएट मेरी इनकम जो है वो नहीं के बराबर है। सो, ऐसी परिस्थिति में आने वाले जो नए म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर हैं उनके भविष्य के बारे में आप क्या बोलना चाहोगे? क्या वो एस्टेब्लिश कर सकते हैं अपने आप को? उसके बारे में कुछ बताएं।
तो इसमें मैं थोड़ा डेटा आपको देता हूँ, राइट। अगर आप म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन इंडस्ट्री देखेंगे, करीब डेढ़ लाख के आसपास डिस्ट्रीब्यूटर्स आज के दिन में होंगे, राइट। पर अगर आप लाइफ इंश्योरेंस देखेंगे तो करीब 20 से 25 लाख डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, तो करीब ऑलमोस्ट 20 गुना ज़्यादा, राइट। तो ऐसा नहीं है कि म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन में बहुत ज़्यादा कंपटीशन है आज के दिन में, राइट। इनफैक्ट काफ़ी गुना ये बढ़ सकती है इंडस्ट्री। और आज के दिन में सिर्फ साढ़े चार करोड़ लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में। हमारे मानने से ये करीब 20 से 25 करोड़ इन्वेस्टर्स होने चाहिए इस इंडस्ट्री में। तो अभी ग्रोथ काफ़ी बाकी है इस इंडस्ट्री में। ऐसा नहीं है कि ये मैच्योर सैचुरेटेड इंडस्ट्री है और इसमें ग्रोथ नहीं हो सकती और सभी को we have to fight over the existing industry. तो अगर ये अपॉर्चुनिटी है तो म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर्स को क्या देखना चाहिए when they enter this business? उनको हमेशा देखना चाहिए कि उनका वैल्यू ऐड क्या है, कि आप नया क्या ला रहे हैं अपने इन्वेस्टर्स के लिए। अगर आप सिर्फ ये कह रहे हैं कि हाँ आप ये म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करें या, या ये तीन पोर्टफोलियो में आप इन्वेस्ट करें, ये चार फंड्स में आप इन्वेस्ट करें, वो एक रोल है जो सिर्फ इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे है। वो किसी भी पोर्टल या किसी भी प्लेटफॉर्म पे भी मिल जाएगा आपको। तो आपका रोल क्या है as an investor, as a distributor? वो है कि आप अपने इन्वेस्टर्स को मैक्सिमम बेनिफिट दें ताकि वो पूरा बेनिफिट एंजॉय कर सकें हमारे प्रोडक्ट से। अगर आप डेटा देखेंगे, अगर आप फंड रिटर्न देखेंगे और अगर आप फोलियो रिटर्न देखेंगे, ये मॉर्निंग स्टार का डेटा है, उन्होंने देखा अक्रॉस टाइम पीरियड्स, एक साल, तीन साल, पाँच साल, दस साल, फंड टाइप चाहे कोई भी हो, फ्लेक्सी कैप हो, लार्ज कैप हो, मिड कैप हो, स्मॉल कैप, जो भी आप फंड में देखेंगे, जो फंड रिटर्न दे रही है और जो रिटर्न इन्वेस्टर को मिल रहा है उसमें एक गैप है, करीब ढाई से पाँच परसेंट का हर साल का गैप है, राइट। ये होता क्यों है? अगर वो इन्वेस्टर सीधा वो फंड में इन्वेस्ट रहता, उसको वो ढाई से पाँच परसेंट का रिटर्न मिल जाता एक्स्ट्रा, पर वो नहीं मिल रहा है क्योंकि वो इन्वेस्टर गलत टाइम पे एग्जिट कर रहे हैं और गलत टाइम पे शायद एंटर कर रहे हैं।
तो ये अगर उनको इम्प्रूव करना है, ये वैल्यू ऐड आ जाता है डिस्ट्रीब्यूटर का कि आप इन्वेस्टर का बिहेवियर मैनेज करें। तो एक न्यूज़पेपर में हेडलाइन आया है कि because of Iran Israel war six lakh crore market cap eroded, right, ये हेडलाइन आया है। अभी कोई भी इन्वेस्टर ये देखता है, उसके मन में इमीडिएटली रहता है कि मुझे कुछ करना चाहिए भाई, राइट। तो इमीडिएटली वो आज के दिन में बहुत ही आसान है, रिडेम्पशन वो आराम से कर सकते हैं, एस I P pause कर सकते हैं, अपने मोबाइल फ़ोन पे ही कर सकते हैं ये सब। पर अगर वो करते हैं तो वो एक लॉस बुक कर रहे हैं उस दिन के, राइट। आप अगर उनके एडवाइज़र हैं, राइट, आपको कहना चाहिए कि स्टे इन्वेस्टेड। पिछले दस साल का हमने डेटा देखा कि अगर आप सिंपली आप इन्वेस्टेड रहते, राइट, और अगर आपने सिर्फ उस दस साल में दस सबसे इंपॉर्टेंट डेज में आप इन्वेस्टेड नहीं रहते, आपके आधे रिटर्न निकल गए होते। तो इसका मतलब ये है कि आप कभी डिसाइड नहीं कर पाएंगे कि वो दस दिन कब आएंगे, पर अगर आप उसमें इन्वेस्टेड नहीं हैं, उन दिनों आपने एग्जिट मार दिया है मार्केट से, आपके रिटर्न आधे हो जाएंगे, राइट। तो इसका मतलब ये है कि हमारे डिस्ट्रीब्यूटर्स का सबसे इंपॉर्टेंट रोल है इन्वेस्टर के बिहेवियर को मैनेज करना। जो हम ये जो बोल रहे हैं बिहेवियरल फाइनेंस, वो हम इन्वेस्टिंग में ला रहे हैं, बट यही बिहेवियरल फाइनेंस हमारे डिस्ट्रीब्यूटर्स को हमारे इन्वेस्टर के साथ लाना चाहिए। और अगर ये कर रहे हैं तो वो अपने इन्वेस्टर को ढाई से पाँच परसेंट ज़्यादा रिटर्न दे रहे हैं। तो ये जो अल्फा आप कह सकते हैं, ये डिस्ट्रीब्यूटर के हाथ में है। ये हम कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटर अल्फा। अल्फा तो हमेशा फंड मैनेजर के हाथ में रहता है, वो ट्रेडिशनल सोच रहती है, पर वो थोड़े से बेसिस पॉइंट्स रहेंगी। ये आपका हर साल ढाई से पाँच परसेंट का रिटर्न का अल्फा है आपके हाथ में। इसको अगर आप अपना वैल्यू ऐड समझेंगे, आप अपने इन्वेस्टर के साथ लेके आएंगे, तो कोई आपके कमीशन के बारे में बात नहीं कर रहा होगा और आपका वैल्यू ऐड बहुत ही साफ बन जाएगा आपके इन्वेस्टर के साथ। तो मैं हमेशा हमारे डिस्ट्रीब्यूटर्स को कहता हूँ कि इसी पे आप फोकस कीजिए, इसको आप डिलीवर करेंगे तो I think there is no competition for you.